ब्रह्मांड सिद्यास्टो में आप सवी का स्वालत है आज के इस वीडिये में हम चाचा करेंगे कि मकर राशी की जो विवाइस द्री होती है उसके एक्स्टा मेरिटे ले लेकर मींड राशी तक ये जो सबी बारा राशिया है जिसके संदर में हम करने माले हैं अपना ये जो चैनल है ब्रह्मान्द सिद्याश्ट्रो इस चैनल पर मेश राशी से लेकर मींद राशीता की जो सभी 12 राशिया हैं इन सभी 12 राशियों के जो विवायत मैला होती हैं उनकी एक्स्ट्रामेरिटल अफैर क्यों होते हैं उसके संदर में वीडियो अप्लोड हो हो चुके हैं आप उसका आनद जरूर लिजे आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि मकर राशी की जो स्त्री होती हैं उनके एक्स्ट्रामेरिटल अफैर क्यों होते हैं सबसे पहले हम यह देखेंगे कि अमोमन तोर पर यह देखा गया है कि जो पुरुष वर्ग होत आती है तो उसके बारे में उनके पास दो ही मुद्दे होते हैं एक या तो शरीर सुख में कमी है या फिर उनके पैसों की जरूरत है लेकिन असल में देखिए इन रियालिट्य अगर देखें तो यह दो दोनों बाते हैं वो बिल्कुल भी सही नहीं है पूर्ण तहां गलत ह क्योंकि मेरे पास ऐसे बहुत से कुणलिया आती है जो कि मकर राशी की भी है या फिर किसी और राशी के भी महिला है जिनके एक्स्टामेरिटल अफेर है तो उनकी से बाचित करने के बाद कुछ अलग ही मुद्दे सामने आते हैं उनकी जो मांसिक सिती है उनसे वो बहुत ह जुड़े हुए है या फिर उनका जो नेचर है उनका जो सोबाओ है वो न समझने के कारण ऐसी बाते बहुत ज्यादा होती है इसी वी जैसे इनका जो नेचर है उनकी जो मांगे है वो समझ लेने के बहुत ज्यादा आवश्यक्ता होती है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि म मकर राशी होती है वो दशमस्तान में आती है स्त्री राशी है इस राशी का जो स्वामी है वो शनी है और यह राशी चर राशी है और इस राशी का जो तत्व है वो पृत्वी तत्व है अब इनका जो नेचर इनका जो सौबाव है वो किस प्रकार का है तो जो सभी बारा बहुत ही सोच समझ के decision लेती है कोई भी काम कोई भी decision जो भी बात है वो जल्दी-जल्दी में कभी भी नहीं करती बहुत ही अच्छी तरह किसे सोचते हैं अलाकि इस राशी की स्ट्री होती है वो आप देखे, तो उनके उम्र से ज़्दाज़ा उनमें maturity दिखाई देती है, और यह maturity की बात है, वो करीबन हर पहलू में आप देख सकते हैं, मतलब उनका जो रहन सेहन होता है, उनकी जो बाते होती है, मतलब जो बोलने की जो बाते होत होते हैं वह बहुत ज्यदा हार्ड वर्किंग होती है अब आपने देखा होगा कई राशिया होती denk है कर बार होती है यह एक तो घर पर काम कर से हैं वह घर के बाहर से जब्रेटहरां च्छी तरीके से कर लेती है और उसमें उन्हें रस भी रहता है लेकिन और भी कई मेरे राशी है सिंग राशी है थोड़ी बहुत मियामी तुन राशी है या फिर धनू राशी की जोस्तियों होती है वो घर से जाधा बाहर के जो काम है वो काफी अच्छी तरीके से कर लेती है मतलब उनको वो जो मतलब करियर की जो बाते होती है उनमें ज्यादा रस होता है वो जो काम वो काफी अच्छी तरीके से कर लेती है लेकिन यह जो अकेली मकर राशी की जोस्त्री होती है वो घर का काम या फिर घर के बाहर का भी काम ह भी नोकरी हMaybe बिजनेस हम किसी भी प्रकार्चा काम इस राशी कि जो स्थी में काम काफ़ी तरीके के प्रिक प्रमाय छूप या होती है वह हमेशा बाउदिक सतर के जो काम है वह करती है या फिर उसमें ज्यादा इंट्रेस होता है लेकिन शायरिक तोर पर जिसमें ज्यादा कष्ट है फिर हार्ड वर्किंग है वह जो काम है वह कौर 20 किसी भी प्रकार काकाम हो वह कर लेती है और बहुत और दूसरी बात ज्याद़ा बोलती नहीं कई जो राशी की जोस्त्री होती है वो बहुत ज्यादा बूलते हैं लेकिन यह जो अकेली जो राशी है इस राशी की जो मैला होती है वो किसी भी प्रकार का काम हो कितना भी कश्ट दाई हो उससे ज्यादा उसमें ज्यादा न बूलते हुए भी वह मतलब शांत पुर्व को करते रहेगी इसी वज़े से इस राशी की जो स्तरी होती है वो करियर के मामले में भी दीरे दीरे आगे बढ़ते हैं लेकिन इनकी जो भी मतलब माननीता होती है इनकी जो भी इच्छाएं होती है इनका जो भी टारगेट होता है इनकी जो भी अच्यूमेंट होती है वो अच्यू क पूरा confirm होने बाद ही कोई भी काम है वो शुरुवात करेगी तो यह बात इन में होती है तो करियर के मामले में अगर देखा जाए तो यह जो राशी है वो काफी आगे बढ़ती है और हमेशा यह सोचते हैं इनके पास brain मतलब money brain जो बोते हैं वो भी काफी अच्छा होता है मतलब पैसे किस प्रकार से कमाने है, earn करने है, किस प्रकार से कहा पर earn करने है, कैसे earn करने है, कैसे खर्च करने है, कहा पर खर्च करने है, कितने investment करनी है, किस प्रकार की investment करनी है, कितने साल तक investment करनी है इस सभी तरह की जो बाते हैं इनका जो brain है इनकी जो बुद्धी है वो काफी अच्छे तरीके से चलती है तो इसी वज़े से practical होती है वेवारी होती है और पैसे वो बाकी लोगों के लिए अपने लिए भी नहीं खरकरती बाकी लोगों के लिए नहीं खरकरती लेकिन family के में बहुत ही ज़ढ़ा देखी जती है अला कि प्रथन दुष्टे में आपको लगएका कि इस राशी की जो महिला होती है या फिर रिववाइसachoT1 होती है इन्को इमोश्न स नहीं है लेकिन इनको बहुत ज़ादा एमोशन होते हैं लेकिन वो इमोशन STEP को थोड़ा सा रबा कर रही कर रखती है मतलब यह बात विच्चिक राशी की तरह नहीं होती कि अगर समय आ जाए तो पूरी तरह से आपने जो emotions है वो फेर देगी लेकिन यह जो राशी हो हमेशा अपने emotions है वो दवा के रखती है लेकिन बहुत ही ज्यादा emotional रहती है तो फिर इसे कौन सी बात होती है जिसके इस राशी की जो विवा इस्तरिय होती है वो किसी और व्यक्ति में ज्यादा interested होती है या फिर extra marital affair या फिर विवा बाय संबंदें इनमें देखी जाते हैं तो सबसे पहली मेरित्वा पुर्णबाद इस राशी की जो स्तरिय होती है वो ट्रस्ट वर्दी होती है अगर आपकी शादी जो मकर राशी की जो स्तरिय है इनसी हुई है तो वो मनी मन में आप को चुल लेगी कि यही जो विक्ती है विक्ती के उपर मुझे पूरा विश्वास है और इसी विएक्ती विश्वास रखकर आगे बढ़ना है फिर family के लिए या फिर अपना जो पति है उसके लिए कुछ भी करने के लिए होती है मतलब कितना भी काम हो कितना भी कश्टपर् तो यह जो राशी जैसे मैं शुरुवत में कहा कि इस राशी की जुस्तरिय होती है वो ज्यादा बोलेगी नहीं कई राशी की जुस्तरिय होती है वो काफी ज्यादा बोलती लेकिन इस राशी की जुस्तरिय होती है वो थोड़ा कम बोलेगी लेकिन जो भी बोलेगी उनमें ब तो भी ठीक है उसमें करiros खोने करें लेकिन कम से कम यसो बाते होती है वह सुननी जायदा आवशक होती यह अमिमामनuity दोर पधर देखा गया है कि पूर शवर गोता है उनका यहीं तहां असत्य है मतलब इनको अची तरीके से पता होता है कि किसी बातव पर किस परकार से decision लेना है दूसरी ज thi जाद मेंतो पुर्ण बात इस राशी की जोस्तरी होती है उसका अपमान कभी भी नहीं करना तीके शब्द कभी भी नहीं इस्तेमाल करना क्योंकि होता क्या है कि इस राशी की जुस्त्री है वह मेश राशी की तरह या फिर रुच्चिक राशी की तरह या फिर धन्यों राशी की तरह अगर आप कुछ बोलते हो तो उसे जल्दी से रिवर्स नहीं करेगी लेकिन व कुछ भी जादा नहीं बोलते हुए इस राशी की जोस्त्री है वो आपसे दूरिया बनाए रखेगे और दूरिया बनते बनते ये आपका जो रिलेशन्शेप है वो भी खत्रे में आ सकता है या फिर ऐसे किसी मित्र को चुनेगी जो कि इनकी जो बहाशा है वो समझ सकता है इ इस राशी की जोस्त्री होती है वो प्रैक्टिकल होती है पैसे कहां पर खर्च करने है कितने कर्च करने है किस तरह से कर्च करने है कैसे पैसों की इंकम करनी है और इनमें वर्किंग कैपिसीडी काफी अच्छे होती है मेहनत करने के तायरी काफी अच्छी देखी जाती है इस राशी की जो स्तरी होती है, वो सुन्दर भी होती है, जी आजैसे कि मैंने करक राशी के बारे में, वुरुचिक राशी के बारे में कहा, उसी प्रकार मकर राशी की जो स्तरी होती है, उनका जो सौंदर्य है, वो काफी अच्छा देखा जाता है, खास करके श्रवन नक्ष करने चाहिए अगर ये बाते अगर वो अपनी जो पत्नी है उनके साथ शेयर करती है तो वो जो पत्नी है तो वो उसके ओपर काफी अच्छी तरीके की सला दे सकते हैं कि किस प्रकार से अर्न करने हैं किस प्रकार से कमाने हैं किस प्रकार से खर्च करने हैं किस प्रकार से उसक का विश्वास लोनों में काफी अच्छा बढ़ जाएगा जिसके वो जैसे आपका जो रिष्टा है वो काफी मजबूत हो जाएगा और मजबूत होने से आपकी जो रिलेशनशिप काफी अच्छी बढ़ेगी लेकिन अगर वो बात आप इंसे नहीं करते अगर जो भी बने त पूरुष वर्ग के बारे में देखा जाएं समंबंध किस प्रकार से आगे बढ़ सकते हैं किस प्रकार से आगे सकते हैं कि यूग में मुद्धे क्या होते है उसके बारे में भी वीडियो या सीरीज निकालने की हमारे हमारा मानास है तो उसके संदर भी नीचे आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना कि आप क्या देखना चाहोगे तो दोस्तों ये था मकर राशी की जो स्तरी होती है विवा स्तरी होती है वो एक्षा मेरेटियल आफेर में किस प्रकास से सम्मील देत होती है उसके बारे में चर्चा आपको ये वीडियो कैसे लगा आपने किस तरह से अनुगों किया इसके बारे में नीचे comment box में ज़रूर comment क बन्यमा